यह तो आप जानते ही हैं कि हिंदुधर में हर दिन किसी न किसी भगवान की पूजा का विधान बता गया है ऐसा माना चाता है कि हर दिन दिन के हिसाब से अगर हम किसी भी देवी अदेता की आराधना या पूजा पार्ठ करते हैं तो हमें मनचाहा फल भी जरूर मिलने लगता है वहीं सम्म में सबसे ज़्यादा निराले हैं देवों के देव महादेब जी हाँ महादेब की महीमा भी अपरम पार होती है भारत जैसे देश में आपको महाकाल के हजारों की संख्या में भक्त देखने के लिए मिल जाएंगे साथी इनका दीदार करने के लिए भी लाखों भक्त उमरते हुए नजर आते हैं यहां भोले नाथ के बहुत जादा मंदिर भी हैं और सच्चे मन से भोले नाथ को पूजा भी जाता है मानता है जो भी सच्चे मन से भोले नाथ का दीदार करता है उसके सभी कलेश हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाते हैं आपको उतादें इनकी संपूर लीलाओं का जिक्र भी आप वीद पुराणों में पढ़ सकते हैं बताते चलें बहुत जादा अद्बुत संयोग बनता हुआ नजर आ रहा है इनकी किस्मत अब बुलंदियों को छूती हुई नजर आएगी वहीं बुलेनात की करपा से इनके घर परिवार में मांगलिक कारे होंगे इन राशी वालों की कुंदली में सब तरह के दुख समाप्थ हो जाएंगे घर में सुख शान्ती रहेगी और कोई बड़ी खुश खबरी मिले के भी योग बनते हुए नजर आ रही है कुछ दिनों से आ रही परेशानी या कुछ दिनों से दिक्कतों का जो सामना करना पड़ रहा है उससे भी छुटकारा जल्द मिलेगा जिन राशी की हम बात कर रही है चले बताते हैं आखिर कौन सी है वो एक राशी राशी है मेश राशी नेक्स्ट नाइन भक्तिस आगर से आकाश की रिपॉर्ट